हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल ते आदाब ते नमस्कार ते वनकम। आज मेरे हाथ में है अखबार, ये है टाइम्स ऑफ इंडिया का अखबार और इसमें जो एक खबर आई है उसको पढ़ने के बाद मेरे तो छक्के छूट ही गए। हालाँकि मुझे तो पहले से पता था, लेकिन अब आप लोगों की बत्ती बनने वाली है और अब आप सोच लीजिएगा कि जो आप दवा खा रहे हैं वो दवा है या जहर है या चूरन चूरन है। <laughs> सच बोलूं तो चूरन है जो आप दवाइयां खा रहे हैं। तो चलिए पूरी बात बताता हूं और मैं जो बोलता था सच बोलता था और मुझे आ, मेरे ऊपर सवाल उठाने वालों का मुंह बंद आज हो जाएगा। चलिए मिलता हूं इस रिपोर्ट के साथ, आपका अपना रिपोर्टर DR NAVNEET KALRA। बने रहिए, कहीं मत जाइएगा, जाके भी क्या उखाड़ लेंगे। हाय <clears throat> कैसे हो दोस्तों, आज का जो वीडियो है ना, सच बोलूं तो मैंने पहले भी वार्निंग दी थी, हालांकि मुझे बहुत गालियां खानी पड़ी जनता की, पब्लिक की, और मैंने यही बोला था, मेरा एक वीडियो बहुत वायरल भी हुआ था कि मैंने बोला था कि इन चार बीमारियों में जेनरिक दवाइयां खाने से पहले चार बार सोच लें, अपने डॉक्टर को बता दें, कहीं जान से हाथ ना धोना पड़े। और वो बात मेरी सच साबित हुई है। पहले बता दूं कि ये जो आज का टॉपिक है वो क्यों मैं बना रहा हूं। ये जो जांच हुई है दिल्ली गवर्नमेंट के जो हॉस्पिटल और क्लिनिक पे जो दवाइयां इस्तेमाल की जाती थी उनकी क्वालिटी पे जांच हुई है और बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लग गया है। लेकिन पहले बता दूं कि जेनरिक दवाइयां कहते किसको हैं। बहुत सारे लोग इस पे चू चू करना शुरू कर देते हैं, उनको यह भी नहीं पता होता कि जेनरिक दवाइयां कहते किसको हैं। वो बोलते हैं जी हमने जन प्रधानमंत्री जन औषधि से दवाई ली, वो तो बहुत बढ़िया निकली। सर जेनरिक दवाइयां पहले समझ लो, जेनरिक दवाई कहते किसको। आप जो ले रहे हो जेनरिक ब्रांडेड ले रहे हो, जेनरिक दवाइयां समझो पहले किसको कहते हैं। जेनरिक दवाई वो है जिसपे किसी ब्रांड का नाम नहीं होता और ये ज्यादातर दवाइयां सरकारी हॉस्पिटलों में दी जाती हैं। मैं जिस एरिया में प्रैक्टिस करता हूं, मैं वेस्ट दिल्ली में प्रैक्टिस करता हूं, वहां पे दीनदयाल हॉस्पिटल है और सुपर स्पेशलिटी दीनदयाल का एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है दिल्ली सरकार का, शायद वो उस एरिया में पड़ता है। मेरे पास भी काफी कंप्लेन आ रही थी कि मतलब कंप्लेन क्या आ रही थी मैं खुद ऑब्जर्व कर रहा था, और इवन मुझे एक डॉक्टर ने बताया कि सर सरकारी हॉस्पिटल के एक डॉक्टर ने बताया इन्हीं इन्हीं में से एक, कि हम जो एक गोली है दिमाग की वो 10 एमजी तक देते हैं तो कोई उसका असर नहीं होता, ना कोई साइड इफेक्ट होता है। प्राइवेट की अगर वही तीन एमजी की गोली देते हैं तो पेशेंट को इफेक्ट भी हो जाता है, साइड इफेक्ट भी हो जाता है। मतलब क्या सर? मैंने कहा इसका मतलब ये है कि आपकी दवाई में कुछ है ही नहीं, चूरा है। मतलब ये कि जो आप दवाइयां खा रहे हो वो सिर्फ एक दवाइयों के नाम पे आपको चूरा परोसा जा रहा था। और ये बात मैं कब से बोलता आ रहा था, लेकिन मुझे बोल दिया गया कि आप कंपनियों के एजेंट हो, फार्मा कंपनियों के एजेंट हो। ठीक है भाई, आप जो मर्जी बोलते रहो, तुम्हारी देखो तुम्हारी किस्मत है। मैं बार बार बोलता हूं कि जेनरिक दवाइयां जो बिना इस तरह की दवाइयां हैं जिसपे कोई ब्रांड नहीं है, ये सिर्फ उनको खानी चाहिए जो लोग के जेब में पैसे नहीं है, जो गरीब इंसान है। अगर आप थोड़ा बहुत भी अफोर्ड कर सकते हो, मैं बोलूंगा जेनरिक ब्रांडेड खाएं। मैं ब्रांडेड भी नहीं बोल रहा हूं, मैं कह रहा हूं जेनरिक ब्रांडेड दवाइयां खाएं। अच्छी कंपनियों की जेनरिक ब्रांडेड सस्ती दवाइयां भी मिलती हैं, वो आपको सर्च करना पड़ेगा। लेकिन ये पहले बता देता हूं, ये जो <clears throat> ये जो अभी टेस्ट हुआ है कि इन दवाइयों की क्वालिटी की जांच की गई दिल्ली गवर्नमेंट हॉस्पिटल के, तो दिल्ली गवर्नमेंट हॉस्पिटल जो आते हैं इसमें तीन चार हॉस्पिटल हैं, तो वहां से कंप्लेन इनको आ रही थी। तो ये जो जांच हुई है उसमें पाया गया कुछ दवाइयां जो एपिलेप्सी, जो फिट्स की दवाइयां थी, जैसे सोडियम वेलप्रेट और एक दो दवाइयां और भी थी। आप सोचिए इनकी एफिकेसी, जो ये माना जाता है कि अगर 100 परसेंट हम आइडियल एफिकेसी मान के चले, अगर 75 परसेंट भी इफेक्टिविटी पाई जाती है तो मानते हैं ठीक है, बढ़िया है। लेकिन ये उससे भी गई गुजरी निकली। आप सोचिए किसी फिट्स के पेशेंट को जिसको दौरे पड़ते हैं, अगर आप उसको सब स्टैंडर्ड दवाई पड़े देंगे तो उसको दोबारा भी फिट्स पड़ सकते हैं। एक तो होगी फिट्स की दवाई, दूसरी एम्लोडिपिन बीपी की दवाई। अगर आपका बीपी कंट्रोल नहीं है, यही मैं बोलता था कि सरकारी दवाई में और प्राइवेट दवाई में सिर्फ इतना फर्क है। लोग कहते थे हाँ, हमारा तो कंट्रोल है, हमारा तो कंट्रोल है। भाई ऐसा है, तुम्हें सरकारी दो दवा टेन एम जी एम्लोडिपिन खानी पड़ेगी, प्राइवेट की पांच एम जी एम्लोडिपिन खानी पड़ेगी, इतना फर्क है। तो ठीक है, आप दो की जगह छह दवाइयां खा लो, दस खा लो। प्राइवेट जो ब्रांडेड दवाई है या जेनरिक ब्रांडेड है, वो अगर दो दवाइयां बीपी कंट्रोल कर सकती है तो जेनरिक आपकी पांच गुना खानी पड़ेंगी दवाइयां आपको, और वो भी सब अलग अलग मिलती है। और सबसे बड़ी चीज क्या है कि ब्रांडेड दवाइयां, जैसे कि मैं आपको मोटा मोटा बताऊं, मेटफॉर्मिन जैसे Glycomet XR, slow release, extended release quality होती है कि धीरे धीरे रिलीज होती है, ऐसी दवाइयां सरकारी में नहीं मिलती हैं, वहां इंस्टेंट रिलीज वाली मिलती हैं। चलो एक तो एक बेसिक डिफरेंस हो गया कि उनकी गुणवत्ता में वैसे भी बेसिक डिफरेंस होता है, क्योंकि सस्ती दवाई लेनी है तो उनके पास भी पैसा नहीं है, मान लिया। लेकिन इतनी खराब क्वालिटी। और कौन सी दवाइयां थी वो भी मैं आपको बताता हूं। सिफलेक्सिन, ये एक एंटीबायोटिक है। अब आपका इंफेक्शन ही कंट्रोल ना हो और पेशेंट पता चला कि सेप्सिस में चला गया तो फिर उसकी भी क्वालिटी खराब निकली। Psychiatric drugs, anti anxiety drugs, सब जगह लोचा निकला गया है। और इसमें पाया गया कि डिसोल्यूशन ऑफ ड्रग जो है, जो डिसॉल्व होती है, उसमें बहुत बड़ा लोचा था। और ये यहाँ के जो एडिशनल प्रोफेसर हैं H N Yadav pharma department के एम्स के, उन्होंने बताया कि ये जो दवाइयां हैं इनकी जो ये डिसॉल्व होती हैं एज पर टेस्ट वो बहुत पुअर था, इनकी poor dissolvability affected the rate of absorption. Dissolve नहीं होगी तो एब्जॉर्ब कहां से होगी, एब्जॉर्ब नहीं होगी तो काम क्या करेगी। तो ये सारी चीजें कुल मिला के यही है कि दवाइयां जो स्टैंडर्ड जो था वो बहुत पुअर था। और इस तरह से लॉन्ग टर्म यूज करने से पेशेंट को बड़ी बड़ी दवाइयां, बड़ी बड़ी प्रॉब्लम आ सकती हैं। इसी में से एक दवाई थी डेक्सामेथासोन, जो कि एक लाइफ सेविंग मेडिसिन होती है। स्टेरॉयड जो दिए जाते हैं लाइफ सेविंग होते हैं, तो वो भी फेल हुए। तो कुल मिला के अभी तो ये, और पेंटाप्रोजोल जो एसिडिटी की दवाइयां हैं वो फेल हो गई। तो काफी दवाइयां, और अभी तो आगे प्रोसेस चल रहा है, आगे कितनी दवाइयां ऐसी होंगी। मैं आज इसको छोड़ देता हूं और आगे की बात, काम की बात। और इसमें कुछ दवाइयां सरकारी लेबोरेटरी में टेस्ट की गई, जैसे कि drug testing laboratory Delhi, regional drug testing laboratory Chandigarh, private में Arbo pharmaceutical, Cats labs research, sophisticated industrial material analytical lab. ठीक है, तो ये है। अब इसमें वो बात अलग है कि आम आदमी और बीजेपी की लड़ाई झगड़े शुरू हो जाएंगे कि आप भी ऐसे हो और आप सिर्फ दिल्ली गवर्नमेंट के पीछे हाथ धो के पड़े हुए हो। मैं इसकी उसमें नहीं जाऊंगा कि ये दिल्ली गवर्नमेंट वालों ने ऐसा करा जी और बीजेपी गवर्नमेंट बहुत साफ है, है ना, बीजेपी गवर्नमेंट में ऐसा नहीं होता है। इन सब चीजें आपस में लड़ते रहें, ये इनका काम है। मेरा काम सिर्फ आपको अवेयर करना है। मैं अवेयर करता था, लेकिन मेरे पे लाछन ये लगा दिए जाते थे एज ए डॉक्टर कि ये डॉक्टर और प्राइवेट दवाइयों से कमीशन खाते। भाई कौन कह रहा है तुम वहां प्रधानमंत्री जन औषधि से ले लो, जेनरिक ब्रांडेड सस्ती मिलती है, वहां से ले लो। मैं जेनरिक ब्रांडेड और जेनरिक का फर्क आपको बताना चाहता था। आपकी शुगर ठीक ठाक चल रही थी और आप पहुंचे, कोविड में बहुत सारा हुआ है कहानी, कोविड में तो बहुत हुई है कि आपकी शुगर बिल्कुल ठीक चल रही थी, कोविड में आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ गई और आप शिफ्ट हो गए जेनरिक दवाइयों पे और शुगर इतनी बढ़ गई कि सीवियर इंफेक्शन हुआ, पेशेंट चला गया। मैं सच बता रहा हूं, इन दवाइयों की क्वालिटी की वजह से हजारों लोगों की जान गई है और जा रही है। आपको क्या लगता है हर चीज फ्री में मिलती है क्या? भाई जो चीज फ्री में मिलेगी उसकी क्वालिटी खराब हो जाएगी, ये बात समझ ले। लेकिन आपको चाहिए हर चीज फ्री में, दारू भी फ्री में चाहिए, मौत फ्री में नहीं मिलती, वहां का पंडित भी आपसे पैसे लेगा। आज तक भारत में ट्यूबरकुलोसिस कंट्रोल नहीं हो पाई है, कारण poor quality of drugs, anti tubercular drugs. कभी किसी ने सोचा क्यों नहीं टीबी कंट्रोल हो पा रही है? तो सरकारी दवाइयां वो खाता रहता खाता रहता है, वहां जिसको ठीक होने में तीन महीने लगने चाहिए उसको नौ महीने में भी ठीक नहीं हो पाता है, फिर रेजिस्टेंस डेवलप हो जाता है, फिर दो दो साल तीन तीन साल दवाइयां खाता रहता है। तो पुअर क्वालिटी के ऊपर तो सवाल उठते रहे हैं। अब ये बात अलग है कि ये दिल्ली स्टेट गवर्नमेंट की जांच की गई। सर जांच करनी है, सारे स्टेट की जांच कराओ, आपको मिलेगा कि ये सिर्फ दिल्ली का ही हाल नहीं है, बाकी स्टेट्स में भी ऐसा ही होगा करीब करीब, मोटा मोटा, क्योंकि करप्शन सिर्फ एक स्टेट में नहीं है, करप्शन हर जगह पे है। आपस की साठगांठ के तले ही ये सब चलता है, किसको ठेका देना है किसको नहीं देना है सब पता होता है। क्वालिटी चेक करने में ही सो करप्शन है। इंस्पेक्टर आएगा, क्वालिटी चेक करने वाले लोग आएंगे और चले जाएंगे। क्वालिटी चेक हो गई? हाँ जी हो गई। कैसे हो गई?
इसीलिए जो जेनरिक दवाइयाँ बाहर भेजी जाती हैं, इंडिया से बाहर जो एक्सपोर्ट की जाती है, उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। जो इंडिया में जेनरिक दवाइयाँ होती हैं, उनकी क्वालिटी इस तरह की हो जाती है। क्यों? कोई पूछने वाला नहीं है। आज ये अगर जाँच हुई है, हो सकता है पॉलिटिकली मोटिवेटेड हो हो सकता है, लेकिन फिर भी मैं बोलूँगा चलिए कुछ तो हुआ, कुछ तो एक आम आदमी को पता चला कि भाई तू दवा नहीं खा रहा है, तू जहर खा रहा है, तू चूरा खा रहा है, तू सिर्फ इस भ्रम में है कि तुझे दवा मिल रही है। यह बात मैं बोलता था, लेकिन मेरी बात कोई सुनता नहीं था। इसलिए बोलूँगा, अगर आपको शुगर है, आपको बीपी है, आपको हार्ट प्रॉब्लम है, आपको एपिलेप्सी है, आपको क्रिटिकल इलनेस है, इनमें जब आप जेनरिक दवाइयाँ शुरू करते हैं अपने डॉक्टर को बता दें। बाकी जगह तो आप पैसा नहीं बचाते। मैं फिर बोल रहा हूँ कि जेनरिक ब्रांडेड दवाइयाँ सस्ती भी आती हैं, आप सर्च तो करो। तीन तरह की दवाइयाँ होती है, branded, generic branded, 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 generic branded, generic. Generic वो दवा है, फिर बता रहा हूँ, जिसपे कोई दवा का नाम नहीं होता है, कोई ब्रांड नहीं होता है, ज्यादातर सरकारी हॉस्पिटलों में मिलती है या सरकारी क्लिनिक पे मिलती है। दूसरी दवा ब्रांडेड, जिसने रिसर्च करी, सबसे पहला मॉलिक्यूल लेके आया, वो हो गई ब्रांडेड। वो दवाइयां महँगी होती हैं, उनका पेटेंट होता है कुछ सालों तक का। जैसे कि शुगर की एमरिल आई थी, उसका पेटेंट था। इस तरह से काफी दवाइयाँ पेटेंट होती हैं, दो तीन साल बाद पेटेंट हट जाता है, फिर सब बनाने लग जाता है, उनको बोलते हैं जेनरिक ब्रांडेड, वो सस्ती हो जाती है। उसके बाद तो ब्रांडेड भी सस्ती हो जाती है, क्योंकि रिसर्च में पैसा लगता है, इसलिए ब्रांडेड दवाइयाँ महँगी होती है। हम तो कहते ही नहीं ब्रांडेड खाओ, मजबूरी में ब्रांडेड देनी पड़ती है जब तक उनका पेटेंट है। जब एक बार जेनरिक ब्रांडेड, ज्यादातर दवाइयाँ 90% जेनरिक ब्रांडेड होती हैं, बीच की दवाइयाँ कि दूसरी कंपनियों ने बनानी शुरू कर दी और दवाइयाँ अब सस्ती हो गई हैं। जो दवाई, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, सिडमस करके एक दवाई आती थी, कितनी महँगी थी, पचास रुपए की, साठ रुपए की, चालीस रुपए से ऊपर की, है ना, सत्तर रुपए की, अस्सी रुपए की दवाइयां उस और भी आती थी। लेकिन आज वही दवाई पंद्रह से बीस रुपए की हो गई है, क्योंकि पेटेंट खत्म हो गया, बाकी सबने बनानी शुरू कर दी। तो अब जेनरिक ब्रांडेड खाओ ना, प्रधानमंत्री औषधि से लो, कहीं से भी लो। इसी तरह से कुछ मैं आज आपको हिंट दे रहा हूं, कुछ प्राइवेट लैब, कुछ प्राइवेट कंपनियों ने अपनी दुकानें खोली हुई हैं, उनकी भी बहुत कंप्लेन आ रही है। मैं सरकार से रिक्वेस्ट करूँगा इन कंपनियों की भी जाँच कराएँ दवाइयों की। हालाँकि मैं यहाँ पे नाम नहीं ले सकता हूँ क्योंकि मेरे खिलाफ लीगल एक्शन हो जाएगा, लेकिन मैं हिंट दे चुका हूँ अपने वीडियोस में कि ये कौन सी कंपनी की दवाइयाँ हैं। उन्होंने अपनी अलग से फार्मा जो है शॉप्स, अपनी चेन ऑफ शॉप्स खोली हुई हैं और उसके तहत बहुत सस्ती दवाइयाँ दे रहे हैं, लेकिन चूरा हैं। जितने भी लोगों की मैं शुगर चेक करता हूँ पता चलता है ये वही दवाइयाँ खा रहे हैं। भाई सस्त कहते हैं सस्ता रोए बार बार, महँगा रोए बार। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि महँगी दवा खा तू, तू जेनरिक ब्रांडेड खा, लेकिन अब आप कहोगे डॉक्टर तो वही रिकमेंड करते हैं जिसमें उनका कमीशन हो। भाई ठीक है, तुम्हारी सोच ऐसी है तो हम क्या करें? तुम नेट पे सर्च कर लो बेस्ट क्वालिटी मेडिसिन कौन सी है। हालाँकि वो बात अलग है कि वेबसाइट भी खुद बना के बैठे होते हैं घटिया कंपनी वाले, जिसमें अपनी दवाइयों को अच्छा अच्छा बताते हैं, उन्हीं के लोग उनकी मार्केटिंग कर रहे होते हैं। कुल मिला के सिचुएशन ये है कि सरकार, सबसे बड़ी चीज है क्वालिटी चेक नहीं होती प्रॉपर, बस ये है। आज हो गई है क्योंकि दिल्ली गवर्नमेंट की दवाइयां थी। मैं तो कहता हूं कि चलो ठीक है, कहते तो हैं कि बिल्ली के भाग से छीका फूटा, बीजेपी के भाग से आम आदमी का छीका फूटा या किसी का भी फूटा, फूटा तो क्वालिटी पता तो चली। लेकिन ये जांच सब स्टेट्स में होनी चाहिए, सारी जगह पता चलना चाहिए क्वालिटी कैसी है, और सेंट्रल गवर्नमेंट के हॉस्पिटल में भी जो दवाइयां इस्तेमाल हो रही हैं उनकी जांच भी होनी चाहिए कि उनकी क्वालिटी कैसी है, क्योंकि तभी पता चलेगा कि हाँ ये एक निष्पक्ष जांच हो रही है और देश आगे बढ़ रहा है। नहीं तो फिर ये अब आज पता ही है, आज विधानसभा में एक दूसरे पे गाली बौछार होनी शुरू हो जाएगी कि आप तो भगवान हो और हम तो हमारे हमें फंसा रहे हो, है ना, ये सब ठीक है। पर मैं एक बात सच है कि एक आम जनता को, एक आम आदमी को सिर्फ कूड़ा मिलता है, एक पॉइजन तो नहीं बोलूंगा लेकिन एक चूरा मिलता है जिसमें वो खुश रहता है कि मेरी शुगर तो कंट्रोल है। भाई तेरी शुगर तो बिना दवाई के भी कंट्रोल हो जाती है, जिस दवाई को खा के तेरी शुगर कंट्रोल है ना, तू परहेज कर लेता तेरी वैसे भी कंट्रोल हो जाती। और मैं ये बात बोलूंगा कि जिनकी जो प्राइवेट दवाइयां खा रहे हैं और जिनकी चार चार दवाइयां प्राइवेट चल रही हैं शुगर कंट्रोल करने की, तब जाके कंट्रोल है, इन लोगों की जेनरिक दवाइयों से कंट्रोल नहीं हो सकती है। सिर्फ उसकी कंट्रोल होती है जेनरिक दवाइयों से जिनकी बॉर्डर लाइन है, जिनकी हल्की फुल्की शुगर है उनकी कंट्रोल हो जाती है, जिनके हल्के फुल्के बीपी है उनके कंट्रोल हो जाते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि वो दो दवाइयां खा लेगा, तुम एक दवाई खाओगे प्राइवेट ब्रांडेड generic branded, तुम एक दवाई से काम चलाओगे, वो दो दवाइयों से खा। गरीबी इतनी है, वो क्या करे, गरीब आदमी क्या करे, कहां जाए? कंसल्टेशन डॉक्टर्स की इतनी महंगी है, फिर दवाइयां ले, उसको तो हजार पंद्रह सौ का चट्टी पड़ जाती है, चूना लग जाता है, वो क्या करे? लेकिन क्या वो उसको मरने के लिए छोड़ दिया जाए क्या? सिर्फ उसका ये बता दिया जाए कि भाई तुझे हमने दवाई दे दी, तू निकल अब पतली गली से, तो कहां से टीबी कंट्रोल हो जाएगी भाई? कहीं से नहीं होने वाली यार। चलिए, thank you very much, शुक्रिया, शब्बा खैर। इसलिए बोलता हूं कि मैं इसके बाद गुड नाइट, मेरी तरफ से गुड नाइट है, जबकि हुआ सुबह है। लोग बोलते हैं आप शब्बा खैर क्यों बोलते हो, क्योंकि मुझे नहीं पता कि गुड नाइट बोलने के लिए मैं आऊँगा या नहीं आऊँगा। इतने सारे स्ट्रेट वीडियो, इतने सारे बोल्ड वीडियो बनाने के बाद पता नहीं होता कि कल मेरे लिए ठीक होगा या नहीं होगा। बाय।